आगे किसी ने एक सवाल किया है सवाल इस तरह से आप से मेरा ये सवाल है कि जिन या शैतान का कैसे पता चलेगा कि घर में है मतला उनका सवाल ये है कि हमको कैसे पता चलेगा कि जिन या शैतान हमारे घर में देखिए जिन और शैतान तो सभी के साथ रहते हैं मैंने इससे पह आदम अलिहिसलाम के अौलाद के हर काम में शाहिए हैं ठादिस में हैं हर जगा है वो अब हमको और आपको क्या करना ही जाहज़ा हमें चाहिए कि हम खुब जिक्र करें तो शेतान ने कहा अल्लह ताला खुद उनके ओपर एक शच्टान को मसलत कर दा किस पर जो लोग अल्लह का जिक्र नहीं करते शच्टान मसलत हो के वहुवा करीद हमेशे उसको चिपक जाता है ठीक है तो लहाज़ा हमें चाहिए कि हम खुब जिक्र करें अल्लह का तो शच्टान है कैसे पता चलेंगा, वो तो है ही हर तरफ हम पैदा हुए, हमारे पीछे एग लगा दिया, शेतान ने अपने गुरूह में से, हमारे हर काम में शामिल है, खाते वक्त बिसमिल्ला ना पड़े शामिल, घर की अंदर बिसमिल्ला ना पड़े तो शामिल, इसी तरह इनसान जो भी काम करता है उसमें वो शामिल हो जाता है लेकिन जब एक बंदा अल्ला का जिक्र करता है तो वो दूर भागता है रिपल होता है वो रिपलन का काम करता है अल्ला का जिक्र वो दूर रहता है लेकिन हमेशा के लिए नहीं आस पास होते हैं जब भी हम ज प्रिकर अल्लाह का चोड़ दे फिर आकर हमारे कामों में शामिल हो जाते हैं अल्हात अल्हा हमारी इन से हिफाधता फर्माएं